नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे एक और फ्रेश वीडियो में। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आपको वोटर कार्ड से संबंधित जानकारी देने वाले हैं। साथियों, अगर आपके पास में वोटर कार्ड है और अगर आपके वोटर कार्ड में किसी भी प्रकार की कोई गलती है, या तो आपकी वोटर कार्ड में आपका नाम सही नहीं है, या फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत है, या फिर आपका एड्रेस गलत है, या आप अपने वोटर कार्ड को ट्रांसफ़र करवाना चाहते हो, या फिर साथियों आप नया वोटर कार्ड घर बैठे अपने मोबाइल से बनाना चाहते हो, और ये सभी काम आप अपने मोबाइल से घर बैठे एक ऐप है वोटर हेल्पलाइन, उसके माध्यम से आप घर बैठे मोबाइल से ये सभी कार्य कर सकते हो। अब आपको सभी एक एक कार्य करके बताएंगे हम मोबाइल से किस प्रकार से आपको अपना नाम को एडिट करना है और या फिर डेट ऑफ बर्थ को एडिट करना है किसी भी, या, या फिर साथियों आपका जो एड्रेस है अगर गलत है तो उसको सही करना है, या फिर साथियों अगर आपके पास में voter id card नहीं है और आप 18 प्लस है तो voter id card के लिए कैसे अप्लाई करें घर बैठे मोबाइल से। तो ये सभी, ये सभी कार्य आपको अपने मोबाइल से बताने वाले हैं। तो ले चलते हैं आपको साथियों, सबसे पहले आपको करना क्या है, मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर पे जाके आपको एक ऐप इंस्टॉल करना है और ऐप का नाम है, ये देखिए साथियों, वोटर हेल्पलाइन। अब आपको ले चलते हैं प्ले स्टोर की तरफ। देखिए साथियों, चलते हैं।
साथियों, आपको प्ले स्टोर पे आके आपको सर्च करना है वोटर हेल्पलाइन। जैसे आप वोटर हेल्पलाइन सर्च करोगे तो इस प्रकार का आपके सामने एक ऐप ओपन होगा। इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना है वोटर हेल्पलाइन को, और आपको इसको इंस्टॉल करके ओपन करना है। जैसे आप ओपन करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से ये जो ऐप है ओपन होगा। अब आपको इस ऐप के अंदर आईडी और पासवर्ड आपको जनरेट करने हैं और आपको आईडी और पासवर्ड जनरेट करने के बाद में आपको यहाँ पे, यहाँ पे साथियों अगर आपको वोटर आईडी में करेक्शन करना है किसी भी प्रकार का, या डेट ऑफ बर्थ हो, या आपको साथियों या आपका नाम कुछ भी आपको सही करना है, एड्रेस वगैरह, तो आपको इस पे क्लिक करना है वोटर रजिस्ट्रेशन पे। जैसे आप वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे तो आपको साथियों ये ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको सबसे पहले जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है इसके माध्यम से आप नया वोटर कार्ड बना सकते हो, और जो छः नंबर फॉर्म वाला और सात नंबर फॉर्म वाला इसके माध्यम से आप अपने जो वोटर कार्ड है उसको डिलीट कर सकते हो। और आठ नंबर है जो इसके माध्यम से करेक्शन कर सकते हो आप, आठ नंबर फॉर्म के माध्यम से आप करेक्शन कर सकते हो। और साथियों फॉर्म नंबर सिक्स बी इसके माध्यम से आप अपने आ, वोटर कार्ड में आधार नंबर सबमिशन कर सकते हो। तो आपको करना क्या साथियों, वोटर कार्ड में करेक्शन करने के लिए फॉर्म नंबर आठ पे क्लिक करना। जैसे आप आठ पे क्लिक करोगे फॉर्म नंबर, तो आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होगा। आपको यहाँ नीचे नीचे चलो शुरू करते इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको फिर से अगला नेक्स्ट पे क्लिक करना है। हाँ, मेरे पास वोटर आईडी नंबर है, इस पे इस पे क्लिक करना आपको। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको करना क्या साथियों, साथियों, यहाँ पे आपको वोटर अपने voter id card नंबर डालना है और यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और इसके बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है, विवरण प्राप्त करें। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक लाइन लिखी हुई आएगी नीचे की तरफ, हम हमें आपकी दर्ज की गई वोटर आईडी के लिए यह रिकॉर्ड मिला है। अब आपको आपको क्या करना है साथियों, अब आपको साथियों यहाँ आगे, यहाँ नीचे, नीचे लिखा हुआ आगे, आगे पे क्लिक करना। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो साथियों आपका रिकॉर्ड यहाँ पे मिल जाएगा इस प्रकार से। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे साथियों तो आपके सामने आपका पूरा voter id card है जो डाउनलोड हो जाएगा। और इस प्रकार से अब आपको इसको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो साथियों आपके सामने इस प्रकार से एक छोटा सा फॉर्म ओपन होगा, आपको इसको फिलअप करना है। कुछ डिटेल तो इसमें ऑलरेडी आएगी और कुछ आपको फिलअप करना है। ये देखिए इस प्रकार से ऊपर ही ऊपर आपका नाम आएगा, उसके बाद में आपका हिंदी में नाम आएगा और अपना उपनाम आप दर्ज कर सकते हो। और इसके अलावा आपके पिताजी का नाम आएगा उस, और उसके बाद में आपको साथियों यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर, यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। अगर नहीं है तो इस चेक बॉक्स पे आप क्लिक कर सकते हो। आपको यहाँ अपना आधार कार्ड नंबर और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद में यहाँ अपने जो रिलेटिव का मोबाइल नंबर डालना है और ईमेल आईडी डालना है। और आपके और इसके बाद में आपको यहाँ फिर से एक और ईमेल आईडी डालनी है अगर है तो, और आपको यहाँ नेक्स्ट पे इस पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन होगा। ये देखिए साथियों, जैसे आप उस फॉर्म को भर के नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो आपके सामने इस प्रकार से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं। इनमें से आपको करना क्या है साथियों, ये पहला ऑप्शन तो आपको जो निवास स्थानांतरण यानी जो अपने नाम को ट्रांसफ़र करने का है। दूसरा साथियों आपके जो मौजूदा मतदान सूची में प्रविष्ट का सुधार करें। अब आपको सुधार करना है साथियों तो आपको यहाँ सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है, सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये देखिए साथियों इस प्रकार से सेकंड पे जैसे आप क्लिक करोगे और उसके बाद यहाँ नीचे अगला नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ये देखिए साथियों आपको क्या-क्या चीज़ सही करनी है यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको कौन सा, आप एक बार में कम से कम चार चीज़ सही कर सकते हो। अगर आपको साथियों अपना नाम सही करना है तो इस चेक बॉक्स पे क्लिक करें और अगर आपको जो लिंक चेंज करना है जैसे मेल फीमेल अगर गलती से सेलेक्ट हो गया तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। आप अगर आपको एज जो अपनी जन्म दिनांक है वो सही करनी है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। और साथियों अगर आप अपना रिलेशन टाइप सही करना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। और साथियों अगर आप अपना एड्रेस सही करना चाहते हो इस पर, और अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हो या मोबाइल नंबर नहीं है, नए मोबाइल नंबर डालना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। आप अपनी फ़ोटो बदलना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर सकते हो। इनमें से एक बार में कम से कम आप चार ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि साथियों मैं चार ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, जैसे नाम पे और मैं डेट ऑफ बर्थ पे और साथियों मैं मोबाइल नंबर और फ़ोटो इन चार ऑप्शन को लेता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। ये देखिए साथियों इस प्रकार से आप भी अपने नाम को सही कर सकते हो। ये देखिए साथियों इस प्रकार से जैसे आप चार ऑप्शन को चूज करके नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो आपके सामने इस प्रकार से मैंने एक नाम का ऑप्शन सेलेक्ट किया था। तो साथियों इसमें आप अपना जो सही वाला नाम है वो नाम डालना है और जैसे आप सही वाला नाम डालते हो उस नाम डालने के बाद में आपको यहाँ पे अपना जो नाम का सही नाम का जो प्रमाण पत्र है, जैसे आधार कार्ड है, जो भी है, मार्कशीट है, जिसमें सही नाम है उसको अपलोड करें। उसके बाद में आप आपको अपनी जन्म तारीख सही करनी है तो यहाँ जन्म तारीख डालें सही वाली और जो जन्म तारीख का प्रमाण पत्र आप अपलोड कर सकते हो। जन्म तारीख प्रमाण पत्र के रूप में आप Aadhaar card, PAN card, driving licence या टेंथ की मार्कशीट अपलोड कर सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से, जैसे कि मैं आधार कार्ड पे क्लिक करता हूँ तो इस प्रकार से तो मेरे को यहाँ आधार कार्ड अपलोड करना है। उसके बाद में यहाँ मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर सही है, जिस मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहते हो या फिर मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हो तो वो वाला मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। और साथियों जो फोटो यहाँ पे डालनी है, न्यू फोटो, फोटो चेंज करनी है, जिस फोटो को सिलेक्ट करना है वो फोटो यहाँ पे डालने। और साथियों जैसे आप इन पूरी फॉर्म और साथियों जैसे आप अपनी जो पूरी डिटेल है इसको फिलअप करते हो, इसके बाद में आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो आपके जो पूरा फॉर्म है उसका प्रीव्यू दिखाया जाएगा।
आप अपने इस फॉर्म को पूरा पूरे तरीके से चेक कर सकते हो। इसको चेक करने के बाद में अगर किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं है आपके फॉर्म में तो आप यहाँ कन्फर्म पे क्लिक कर सकते हो। नीचे कन्फर्म लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर सकते हो। अगर आपका फाइनल पूरा फॉर्म सही है तो। अगर आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक है तो आप बैक जाके इस फॉर्म को एडिट कर सकते हो। और साथियों आपको इस प्रकार से अगर आपका फॉर्म पूरा सही है तो आप इस फॉर्म का एक बार प्रीव्यू चेक करें। अगर आपका पूरा फॉर्म सही है तो आप इस पर कंफर्म पे क्लिक कर सकते हो। नीचे कंफर्म लिखा हुआ है। अगर आपके फॉर्म में किसी प्रकार का कोई एरर है, गलती है तो आप अभी भी सुधार सकते हो। जैसे कि आपको मेरा पूरा फॉर्म सही है तो मैं कंफर्म पे क्लिक कर सकता हूँ। जैसे मैंने कंफर्म पे क्लिक किया, कंफर्म करोगे, फाइनल क्लिक करोगे तो आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगी इस प्रकार से, और इससे इसके माध्यम से आप अपने voter id card को ट्रैक कर सकते हो।
और साथियों अगर आपको नया voter id card बनाना है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके वीडियो देख सकते हो। अगर साथियों आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।